सब्सक्राइब करें मैं चैनल को और सामने दे हुए पैल आइकन को पी जरूर डबाएए मेरे वीडियो सबसे पहले देखने के लिए हेलो एवरिवन वेलकम टू माई चैनल तो देखे आप लोग देख सकते हैं इस ताइम पे मैं ब्रैडल का दुपट्टा सेटिंग दिखा रही हूं और मैंने हेर स्टैल की वीडियो इनकी आप लोग के साथ शेयर कर दी है और बहुत जल्द इनके मेकप की वीडियो भी मैं आ दूसरे का बॉर्डर मिला के और काफी इजी दूपट्टा रैपिंग है ये बट थोड़ा सा डिफरेंट है क्योंकि आजकल जिस तरीके की दूपट्टा रैपिंग मेरे पैलर पर होती है उससे थोड़ी सी अलग है ये बट इनकी हाइट वगरा का ध्यान में रखते हुई ये काम किया गया था क्योंकि इनकी हाइट ना काफी कम है तो उसके साथ में आगर हम कुछ ऐसा दिखाएंगे जिसमें इनकी हाइट ना कम नहीं लगनी चाहिए हमें इस तरीके से दुपटा रैपिंग करनी है कि इनकी हाइट को हमें थोड़ा सा ज़्यादा दिखाना है तो हमने पीछे से ये दुपटा नीचा रखा है आप लोग देख सकते हैं देखिए पीछे से दुपटा नीचा रखा है और आगे से उचा रखा है और आप लोग आज की दुपट्टे रैपिंग फोड़ी कम हाइट वालों के लिए है जी लोगों की हाइट थोड़ी कम हो तो उनके दुपटे को इस तरीके साथ एक करेंगे तो उनकी हाइट भी और काफी अच्छी लगेगी लुक भी बहुत बेटर लगेगा तो आप लोग देख सकते हैं इन्होंने पहले शोल्डर पर पिन लगाई थी फिर उन्होंने उसी दुपट्टे को हलका साल हिप्स की साइट को ले जाते हुए एक पिन लगा दी है कोनर से और फिर उसके बाद में आप ये पीछे इसके एक पिन लगा रही है क्योंकि इनके दूसरा दुपट्टा भी जाएगा तो उस दुपट्टे को लगाने के लिए तो ये वाला दुपट्टा जो है वो सर पे नहीं जाना है तो आप लोग देख सकते हैं पीछे से बि जाएवbern में जाए होती है चुन्णी रेपिंग चाहिए होती है और कुछ लोग पूरा धखके अपना कराना चाते हैं चुन्णी के रेपिंग तो जिसकी जैसी नीड हो आप लोगों को उस तरीके से ही दूसरे के साथ में काम करना है तो एक पिन आप लगा दी है दोनों ब कि दुपट्टा खुल जाए या कुछ भी कोई प्रॉब्लम हो इस तरी के को भी ध्यान में रखते हुए तो आप लोग देख सकते हैं मैंने ये दुपट्टे के दोनों बॉर्डर साथ में मिलवा दिये हैं साइट से भी और आप देख सकते हैं इनका आगे का दुपट्टा अच्छे से रैप हो चुका है और पीछे का दुपट्टे की बारी है तो देख सकते हैं आप इनका लुक कितना डिफरेंट लग रहा है एक दुपट्टे के बाद और दूसरा दुपट्टे को हम कभी भी अगर सर पे डालें तो पहले उसको मिला लें क्योंकि वो बराबर बराबर होना चाहिए क्योंकि पीछे से जो दुपट्टे की रैपिंग होती है वो हमेशा बराबर में आनी चाहिए और वो कहीं से क्योंकि पिन बगेरा भी नहीं होता है अब आप देख सकते हैं मैंने इनको कितना आगे चाहिए दुपट्टा वो चीज को पूछते हुए हम लोगों ने देखे बिल्कुल अच्छे से इनके जो हेर स्टाइल में जो जूड़ा बनाया था उसके उपर इनका ये रैप कर दिया है और बहुत अच्छे से पिन लगाई है यहाँ पे भी क्योंकि देखे सारा जो बजन है वो आपका इसी पे रहेगा दुपट्टा जो अच्छल जो चलता है दबल दुपट्टा वो इसी तरीके से होता है पीछे के दुपट्टे पर जूड़े पर पिन लगाई जाती है अदर्वाइस उसको ऐसे ही छोड़ दिया जाता है तो देखे आप देख सकते हैं इनका ओल मौद दुपट्टे की रैपिंग डन है और अब ही मैं आपको देखें इनको दिखाती हूं और बहुत अच्छे से इनकी डुपट्टे की रैपिंग हुई और आप देख सब्सक्राइब कोई रहा है तो इन चीजों को ध्यान में रखते हुए हम लोग प्र Ayрамट को आई होप को आपको अच्छी लगी हो और अगर आच पूली को रैप करते हुए मैं आपको नहीं दिखा पाई उसके लिए sorry तो बठ हमें इसी तरीके से तगली भी लगानी है तो मिलते हैं आप आपसे next वीडियो में till then bye bye पाई आपसे तेशा ए 12 번이면 झाईये आपसे लिगार तरीके सेटी है तरीके से तरीके से कर दो से कुछी है मैं करते हैं आपसे दिखाए प्राश छंद क्यायां श्रीके हैजहाए झाल झाल